फ्रेंड्स, अगर आप Amway business कर रहे हैं तो उसमें सक्सेस होने के लिए आपको कुछ बुक्स पढ़ना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो काफ़ी बुक्स हैं, बट मैं आपसे आज एक book secret law of attraction के बारे में बात करने वाली हूँ। दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ the secret law of attraction, जिसके बारे में सही सही समझकर आप अपनी लाइफ को सक्सेस कर सकते हैं। आप सभी ने लॉ ऑफ अट्रैक्शन के बारे में सुना है, पर क्या आप सच में इसकी पावर को जानते हैं? हम अपनी लाइफ में जैसा सोचते हैं वैसा ही होने लगता है और ये एक यूनिवर्सल ट्रूथ है। वैसे तो हम सभी जानते हैं कि हम जैसा सोचते हैं वैसा ही हमारा जीवन बन जाता है। कुछ लोग कहेंगे कि हम तो अच्छा सोचते हैं, हमारी अच्छी नौकरी हो, हमारी लाइफ में सब कुछ अच्छा हो, बट फिर भी लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता और हमारी लाइफ में उतना अच्छा नहीं होता। तो इसका जवाब है कि हम सोचते तो हैं अच्छा, पर अंदर ही अंदर इस बात पर विश्वास नहीं कर पाते कि हम उतनी ऊंचाई तक पहुंच भी सकते हैं, इसलिए लॉ ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। इसलिए सबसे पहले लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अप्लाई करने के लिए हमें अपने कॉन्फिडेंस लेवल को और पॉजिटिव थिंकिंग को बढ़ाना होगा, ताकि हमारा माइंड जो भी हम चाहते हैं उस पर पूरे दिल से विश्वास कर पाए। आप क्या सोचते हैं इससे ये डिसाइड होता है कि आप कैसा काम करते हैं। आप क्या करते हैं इससे ये डिसाइड होता है कि आप क्या बनते हैं, और आप क्या बनते हैं इससे ये डिसाइड होता है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप महत्वपूर्ण दिखें। इससे आपको खुद को महत्वपूर्ण समझने में मदद मिलती है। घर से बाहर निकलते समय ये देख लें कि आप वैसे ही दिख रहे हैं जैसा आप दिखना चाहते हैं। याद रखें, महत्वपूर्ण दिखे, इससे महत्वपूर्ण सोचने में मदद मिलेगी। कपड़ों का यूज़ सेल्फ कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के साधन की तरह करें। आप बाहर से कैसे दिखते हैं यह इस बात को बताता है कि आप कैसा सोचते हैं। लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपकी ज़िंदगी बदल देगा। उसके लिए आपको सबसे पहले अपनी नेगेटिव सोच को पॉजिटिव सोच में बदलना होगा। अगर आप लाइफ में सक्सेस होना चाहते हैं तो अपने और अपनी सक्सेस के बीच में हमेशा एक्साइटमेंट को बनाकर रखें। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप हमेशा एक्साइटमेंट से भरा सोचें, हमेशा पॉजिटिव रहें। यह बहुत बढ़िया काम है, इससे मुझे आगे चलकर बहुत बढ़िया फ़ायदा मिल सकता है, मेरी लर्निंग स्किल बढ़ रही है और मैं इस काम को आसानी से कर सकता हूँ। लॉ ऑफ अट्रैक्शन को अपनी ज़िंदगी में करने के लिए यह देखें कि आपके सोचने का तरीका कैसा है, पॉजिटिव या नेगेटिव। लॉ ऑफ अट्रैक्शन से आप अपना एम कैसे पा सकते हैं, इसके लिए आपको चार इंपॉर्टेंट बातों पर फोकस करना होगा। सबसे पहले आपका गोल क्लियर होना चाहिए, उसके बाद आप उस गोल को अचीव कर सकते हैं। इसके लिए आपको खुद पर विश्वास बनाए रखना होगा। ये इमेजिन करें कि आपने उस गोल को अचीव कर लिया है और अपने सबकॉन्शियस माइंड की पावर को यूज़ करें। आपको the secret law of attraction कैसा लगा इसे कमेंट्स द्वारा ज़रूर बताएं। The secret law of attraction में अगर आपको कोई गलती भी लगी हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आपको the secret law of attraction अच्छी लगे तो मेरी इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और अपनी लाइफ में सक्सेस होने के लिए और किसी भी बिजनेस में सक्सेस होने के लिए इस बुक को डिटेल में ज़रूर पढ़ें।